Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumber. जैसा कि आप देख सकते हो, जो बच्चे टर्म एंड एग्जामिनेशन दिसंबर 2022 में अपने एग्ज़ाम्स देना चाहते हैं ignou में, उनके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म्स आ चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे भरोगे। ठीक है जी, सबसे पहले बिल्कुल स्टार्टिंग से बता रही हूँ क्या करोगे आप। गूगल पर लिख देना IGNOU TEE Dec 2022। उसके बाद यहाँ पर आपको IGNOU एग्जामिनेशन फॉर्म करके ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही है, जिसका डायरेक्ट लिंक मैं अपनी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। उस लिंक पे क्लिक करोगे, डायरेक्टली आप इस IGNOU की वेबसाइट पर पहुँच जाओगे। यहाँ पर इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रखी है, इसको क्लोज़ कर देना। ये है आपकी कुछ इंस्ट्रक्शंस, यहाँ पर ऊपर दिखा रहे हैं कि लास्ट डेट क्या है, 31 अक्टूबर है विदाउट लेट फीस की। ठीक है, पर सब्जेक्ट जितने भी आप पेपर दोगे 200 फीस भरनी है। जैसे कि मेरे मोस्टली DEC के स्टूडेंट्स हैं, DEC के तीन पेपर होते हैं, DC 1, DC 2, DC 3, तीनों के लिए 200, 200, 200 यानी कि 600 आपको फ़ीस भरनी होगी। ये कुछ डिटेल्स बताई हुई हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी है, क्या-क्या नहीं। सीधा चलते हैं कि कैसे आप फॉर्म भरोगे। एंड में जाओगे, एंड में ये डिक्लेरेशन पे कर देना टिक। डिक्लेरेशन पे टिक करोगे तो यहाँ पे proceed to fill online examination form पर टिक कर देना। जैसे ही टिक करोगे इस पोर्टल पर आ जाओगे। इस पोर्टल पे क्या करोगे, अपना इनरोलमेंट नंबर लिखोगे। मैंने जैसे कॉपी कर रखा है और मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी, जैसे कि ये लिख दिया। ठीक है जी, उसके बाद प्रोग्राम में आपका जो भी प्रोग्राम है आप उसे सेलेक्ट कर लेना। जैसे ये DEC का बच्चा है तो हमने DEC का सेलेक्ट कर लिया, DECE, यहाँ पर हमने DECE select कर लिया। एग्जामिनेशन रीजन आपका क्या है, जहाँ पर भी आपका रीजन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर खन्ना सेलेक्ट कर लिया। ये सिक्योरिटी कोड हमने यहाँ पर लिख दिया, जो भी सिक्योरिटी कोड है आपका भी आएगा, जो भी सिक्योरिटी कोड उसको यहाँ पर लिखकर आप क्या कर दोगे, सबमिट। जैसे ही सबमिट करोगे ये आपका पोर्टल खुल जाएगा एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का। आपका इनरोलमेंट नंबर शो हो रहा होगा, प्रोग्राम शो हो रहा होगा, नाम शो हो रहा होगा और क्या कह रहे हैं, सिलेक्ट एग्जामिनेशन सेंटर। ठीक है, इस पे सिलेक्ट करोगे तो आपके पास ये इतने सारे ऑप्शंस आ गए जो खन्ना के अंदर आते हैं। वहाँ पर जो भी जहाँ पर भी आपके घर के बिल्कुल पास पड़ता है या जहाँ पर जाना इजी लगता है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, जैसे आपने निर्माण कैंपस संगरूर सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, आपका एड्रेस शो हो रहा होगा, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करोगे, जेंडर फिल करोगे, अपना mobile number, email address, are you are PWD candidate मतलब कि पर्सन विद डिसेबिलिटी हो, येस और नो जो भी है, आधार कार्ड का नंबर ऑप्शनल है।
डालना चाहो तो डाल सकते हो। तीन पेपर हैं, D C one, D C two, D C three. सबसे पहले आपने सेलेक्ट कर लिया डी ई सी वन, हिंदी या इंग्लिश में आप देना चाहते हो ये सेलेक्ट कर लिया। सेकंड नंबर पे आपने सेलेक्ट कर लिया D E C E two, Hindi या इंग्लिश। देन थर्ड नंबर पे D E C E three, Hindi या इंग्लिश। उसके बाद यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि आर असाइनमेंट सबमिटेड और will be submitted before the closing date. अब असाइनमेंट को सबमिट करने की जो भी लास्ट डेट होगी उससे पहले आपको अपने असाइनमेंट सबमिट कर देने हैं, तभी आप एग्ज़ाम दे सकते हो। ठीक है जी, येस करके ये बताया हुआ है कि आपने अगर जनवरी सेशन में एडमिशन लिया है, एक साल पूरा हो गया है, तभी आप पेपर दे सकते हो। इसके साथ साथ अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसने पिछली बार पेपर दिए थे लेकिन किसी सब्जेक्ट में किसी कारण बैक आ गई थी और वो पेपर दोबारा देना चाहता है, तो उस सब्जेक्ट का स्पेसिफिकली एग्जामिनेशन फॉर्म भर देगा। पर सब्जेक्ट 200 फीस है तो तीन सब्जेक्ट्स के सी सिक्स हंड्रेड हो जाएंगे। जब आप इस सबमिट पर क्लिक करोगे, सबमिट पे क्लिक करोगे तो आप पेमेंट गेटवे पर पहुंच जाओगे। पेमेंट गेटवे पे जो भी आप credit card, debit card, net banking के थ्रू पेमेंट करोगे, पेमेंट करने के बाद आपके पास एक कंट्रोल नंबर आएगा। प्लीज़ ध्यान से उस कंट्रोल नंबर को सेव करके रख लेना, क्योंकि थोड़े टाइम के बाद आप उस कंट्रोल नंबर को जब इस वेबसाइट पे वापस से डालकर देखोगे तो आप चेक कर सकते हो कि क्या आपका एग्जामिनेशन फॉर्म प्रॉपर फिल हो चुका है या नहीं। ठीक है जी, कृपया करके जल्दी से एग्जामिनेशन फॉर्म्स भर लेना ताकि आप अपने आसपास का एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट कर सको और वहाँ पर पेपर दे सको। ये ना हो कि दूर दूर पेपर देने जाना पड़े। All the very very best. अगर आपको IGNOU के किसी भी ईयर का कोई भी सॉल्ड असाइनमेंट चाहिए, प्रोजेक्ट चाहिए, गेस पेपर चाहिए जो कि आपको 90 प्लस दिलवाने में मदद करेगा, तो Level Up Learning का कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो पर शो हो रहा है, वहाँ से कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो। Thank you, thank you very much इतना सपोर्ट और प्यार के लिए कि हमारे स्टूडेंट्स ही हमेशा टॉपर्स बनते हैं। पिछली बार तो इनफैक्ट 98% मार्क्स लेकर आए हैं, 95% मार्क्स लेकर आए हैं। तो ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखना, हम तुम्हारी मदद के लिए हमेशा हाजिर रहेंगे। Thank you very much. कोई भी किसी भी कोर्स के गेस पेपर्स चाहिए हो, व्हाट्सएप पे अपना सब्जेक्ट कोड और मीडियम लिख देना, आपको गेस पेपर्स मिल जाएंगे जो कि डेफिनेटली आपको मदद करेंगे अच्छे मार्क्स स्कोर करने में। Thank you very much.